आज के इस वीडियो हम जानेंगे नींद से रिलेटेड कुछ फैक्ट के बारे में। फैक्ट नंबर एक, आज तक किसी को नहीं पता इंसान सोता क्यों है या नींद हमारी बॉडी के साथ करती क्या है। फैक्ट नंबर दो, हम अपनी तैंतीस परसेंट ज़िंदगी केवल सोने में निकाल देते हैं। फैक्ट नंबर तीन, सन उन्नीस सौ अठानवे में एक एक्सपेरिमेंट में सामने आया कि अगर आप घुटने के पीछे एक लाइट दिखाएँगे तो सोने और जागने के लिए आपकी बॉडी क्लॉक अलग तरीके से काम करने लगती है। मतलब अगर आपको नींद आ रही है तो घुटने के पीछे लाइट दिखाने से आपकी नींद उड़ सकती है। Fact number four, health expert की माने तो हर रात अगर आप सात घंटे से कम सो रहे हैं तो आपकी जीवन प्रत्याशा खत्म हो जाती है। फैक्ट नंबर फाइव, लगातार एक हफ्ते से पूरी नींद न लेने की वजह से आपका वजन 900 ग्राम तक बढ़ सकता है। फैक्ट नंबर सिक्स, खाना खाए बिना आप दो महीने तक जीवित रह सकते हैं, लेकिन बिना नींद के आप केवल 11 दिन तक जीवित रह सकते हैं। फैक्ट नंबर सेवन, जापान में ऑफिस में काम करते करते अगर आप सो जाते हैं तो इसे पॉजिटिव माना जाता है। जापान के लोग मानते हैं कि आपने इतनी मेहनत की है कि आप थक गए हैं और आपको नींद आ गई है। फैक्ट नंबर एट, अगर आप स्लीप डिप्राइव्ड हैं तो आपका दिमाग महत्वपूर्ण और गैर महत्वपूर्ण बातों या चीज़ों के बीच फ़र्क नहीं कर पाता। फैक्ट नंबर नाइन, बिल्लियाँ सत्तर परसेंट जीवन सोने में बिता देती हैं। फैक्ट नंबर टेन, अठारह सौ उनचास में डेविड एचिसन अमेरिका के राष्ट्रपति बने। खास बात यह थी कि वो केवल एक दिन के लिए राष्ट्रपति बने और उन्होंने अपने राष्ट्रपति काल में ज़्यादातर समय सोने में निकाल दिया। Fact number eleven, alarm clock के आने से पहले ब्रिटेन में नौकर सब होते थे जो बांस के डंडे अपने कस्टमर की खिड़कियों पर बजाते थे जब तक वह जाग न जाएं। लोगों को उठाना भी एक नौकरी हुआ करता था। फैक्ट नंबर ट्वेल्व, एक स्टडी में यह बात सामने आई है कि अमावस्या की रात इंसान को सबसे अच्छी नींद आती है, लेकिन पूर्णिमा की रात सबसे खराब। फैक्ट नंबर थर्टीन, अगर आप खुद को यह मानने पर मजबूर कर दें कि आपने अच्छी नींद ले ली है, भले ही आपकी नींद पूरी ना हुई हो, तो भी आपकी परफॉर्मेंस में सुधार आ सकता है। फैक्ट नंबर फोर्टीन, एक रिसर्च में पाया गया कि महिलाओं को पुरुष के मुकाबले ज़्यादा डरावने सपने आते हैं, साथ ही उनके सपने ज़्यादा भावात्मक भी होते हैं। Fact number fifteen, first world war के दौरान हंगरी के एक सिपाही को दिमाग की ललाट पाले फ्रंटल लोब में गोली लगी थी। इस वजह से उसका सोना असंभव था। वह व्यक्ति पूरी ज़िंदगी बिना सोए ही रहा। आज तक कोई नहीं समझ पाया कि फ्रंटल लोब हटाने से उसकी बॉडी को दोबारा नींद की ज़रूरत क्यों नहीं पड़ी। यह फैक्ट जानकर आपको कैसा लगा? प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।